कि तो हाना प्रतम पर प्रोप्रिय। नियूत करके अपकर करों क्या होता है कि अपता को तो areme यातोर हुए है पृप सबस्कार लकिन के बारे में नहीं आपके स्किन कीर के बारे मेरे और अॵाडिया ओर तरिकर आले मेरे मिल सब्सक्राइब साफ लेकिन निर्दसे है जलंदी सिजा बाले करें मेरे मिल सब्सक्राइबrop आजस्डा पार्ट्स का है इसका नाम है पेंकरियाज है में अपना में fluid आदि खेले अरद में में चाहर जाता है कर सकते हैं और यह क्यों खराब होता है तो चलते हैं वीडियो दराब पहले दो यह बताऊंगी कि इसके काम क्या है जब हम खाना खाते हैं जैसी हम खाना खाते हैं और खाना हमारे मैदे में जाता है तो हमारा यह पैंक्रियास का औरल से इंजाइंस बनाना शुरू कर देता है यह वो enzymes होता है जो हमारे खाने को digest करने के लिए help करते हैं तो इसका पहले काम हुआ कि हमारे खाने को digest करना दूसरा यह हमारे insulin hormones को release करता है फिर उसके बाद यह दो tissues के ओपर मुझतमिल होता है एक होता है exocrine और एक होता है endocrine तो exocrine जो tissues है यह लब लबा जो होता है 95% exocrine tissues के ओपर मुझतमिल होता है तो इनका काम क्या होता है इन tissues का 95% exocrine जो होता है क्या करते है हमारे खाने को हज़न करने में मदद करते है और जो 5% endocrine tissues हैं यह हमारे blood के अंदर sugar level को कंट्रोल करने का काम करते हैं अब बता हुए कि हमारे लब लबा खराब क्यूं होता है जब हमारे खाने के अंदर चीनी की मिगदार सफ़ है चीनी की मिगदार जाता हो जाएगी हमारे खाने के अंदर चिकनाई की मिगदार जाता हो जाएगी तो हमारे लब लबा खराब हो जाएगी तो हमारे लब लब जाए को साफ कर सकते हैं तो चलते हैं उन फूड़ की जाए नबर बन पे है हल्दी को एंटी ऑक्सिडाइट कहा जाता है यानि के हल्दी जो है अगर हम उतने खाने खानों के अंदर यूज करेंगे तो वो हमारे अंदर होने वाली बिमारियों को खतम करती है और लब-लबे की सफाई करती है लब-लबे से लब-लबे के अंदर जो गर्द आलूच चीजे आ जाती है उनको क्लीन करती है नमबर दो पे है लहसन लहसन को एंटीवाइटिक भी कहा जाता है अब लहसन जो है जब हम लहसन थाते हैं तो हमारे जिसम से फाजिल मादों को निकालने में मदद क करने में मदद करता है उसके बाद है ब्रॉकली भी जो है हमारी बॉड़ी के अंदर फाजर मादों को खारज करने में मदद करती है और लब-बे के अंदर जो लब-लबे को क्लीन करने का काम करती है उसके बाद लाल लब अगूर आपने देखा है कि डॉक्टर तकसर जिन लोगों को पेंगरी आशी प्रबल्म होजाती है वो कहता है आपने लाल अंगूर खाने हैं लाल अंग शकरकंदी जो है वो लबलबे की शकर की ही एक सबजी होती है और ये भी हमारे लबलबे की सफाई में और लबलबे के अंदर कैंसर ना होने के मुरकब पैदा करती है उसके बारे औरीगेनो औरीगेनो भी हमारे जिसन के अंदर से फाजिल मादे निकालने में मदद करता है और नेक्स्ट वीडियो में अपना वाउसा रखार रहें, अबने हाफ़ेज।